कविता के अनेक रंगों को समर्पित है नई धारा रेडियो की प्रस्तुती प्रति दिन एक कविता कीजिए अपने हर दिन की शुरुआत एक कविता के साथ। आज सुनिए अर्शना वर्मा के लिखी कविता पहरा, सुनिए कविता मेरी यान्य आर्टी की आवाज में. जहां आज बर्फ है, बहुत पहले, वहाँ एक नदी थी. एक चहरा है निर्विकार, जमी हुई नदी. आख बर्फ में सुराख, द्वार के भीतर है तो एक संसार मगर कैद. हलचलों पर मुस्तैद, महज अधिरा है, सख्त और खुंखार और गहरा है. पहरा है उस पर जो बर्फ की नसों में बहा, नदी ने जिसे जम कर सहा. आज की कविता को आप पॉड्कास्ट के शो नोट्स में पढ़ सकते हैं. आप जहां भी प्रती दिन एक कविता सुन रहे हैं, वहां अपने कॉमेंस शेर करना न भूले. अगर आप चाहते हैं कि नई धारा रेडियो की ये प्रस्तिती हर सुबह आपके वॉट्साप पर आजाए, तो हमें इस नंबर पर मेसेज भेजें. 74-287-75376 कल एक और कविता के साथ फिर मिलेंगे.